श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, राधे राधे एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि सावन के व्रतों का उद्यापन कैसे किया जाता है। चाहे आपने पूरे सावन के महीने के व्रत किए हों या फिर सावन के सोमवार के व्रत किए हों, तो इसके उद्यापन की विधि क्या होती है, क्या-क्या सामग्री लगती है, कब हमें उद्यापन करना होता है। तो देखिए, हमारे व्रत तभी पूरे होते हैं जब हम उसका उद्यापन करते हैं, चाहे छोटा करें या बड़ा करें, तभी हमारे व्रत पूरे माने जाते हैं। तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार हमें उद्यापन जरूर करना चाहिए। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अगर आपने पूरे सावन के महीने के व्रत किए हैं तब हमें उद्यापन में क्या-क्या सामग्री लगेगी। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले पार्वती मैया के लिए हम वस्त्र निकालते हैं। वस्त्र में आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार साड़ी निकाल सकते हैं, सूट निकाल सकते हैं, और हरे हरे रंग की हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कोई भी शुभ रंग, काले या नीले रंग का हमें वस्त्र दान नहीं करना है। साड़ी सूट देने की सामर्थ्य नहीं है तो आप एक ब्लाउज पीस भी दे सकते हैं या फिर ऐसे चुनरी भी दे सकते हैं। तो चुनरी आप माँ को भेंट कर सकते हैं, लाल रंग की या हरे रंग की। और इसी के साथ में श्रृंगार की सामग्री भेंट की जाती है। तो श्रृंगार की सामग्री अपनी सामर्थ्य के अनुसार चाहे तो सोलह श्रृंगार की सामग्री दे दें या फिर मेन मेन चीज़ें जैसे कि चूड़ी, बिंदी, मेहंदी, ये चीज़ें आप दान करें। तो श्रृंगार की सामग्री हमें ज़रूर दान करनी है अपनी सामर्थ्य के अनुसार। इस तरीके से ये सारी सामग्री की व्यवस्था आप पहले ही कर लें। देखिए, अगर आपने पूरे महीने का व्रत किया है तो आखिरी दिन, महीने का जो आखिरी दिन होगा वो पूर्णिमा का दिन होगा। तो ये पूरे सावन के महीने अगर आपने व्रत किए हैं तो इसका उद्यापन पूर्णिमा के दिन किया जाएगा, यानी कि जिस दिन रक्षाबंधन है ना, उस दिन इसका उद्यापन किया जाएगा। और इसी के साथ में कुछ ना कुछ दक्षिणा अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप देखिए ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ एक, जितनी भी आपकी सामर्थ्य हो ना, वो आप धन जरूर दान करें इस तरीके से। या फिर आप देखिए ऐसे सूट भी ले सकते हैं। आप जिन्हें दान कर रहे हैं वो अगर सूट पहनते हैं, साड़ी नहीं पहनते, तो आप इस तरीके से सूट भी दे सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ हम देते हैं ना उसे कोई धारण करता है, पहनता है, तभी उसका शुभ फल हमें मिलता है। साथ में भगवान भोलेनाथ को वस्त्र दान किए जाते हैं, तो आप चाहें तो पैंट शर्ट का कपड़ा ले सकते हैं, कुर्ता पजामा का कपड़ा ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो धोती कुर्ता भी ले सकते हैं। तो जैसा भी हो वैसा दे सकते हैं। अब देखिए, ये देने की सामर्थ्य नहीं है तो आप मात्र एक रुमाल भी दे सकते हैं। अगर आप रुमाल दे सकते हैं, आप चाहें तो इसकी जगह जनेऊ भी रख सकते हैं, वस्त्र रूपी कलावा भी रख सकते हैं। और साथ में कुछ ना कुछ दक्षिणा आप ज़रूर रखें, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ एक, जितनी भी सामर्थ्य हो। और उसी के साथ में यहाँ पर देखिए सफ़ेद अन्न, अगर हो सके तो चावल ज़रूर दान करें, चाहे एक कटोरी करें या सवा किलो या पाँच किलो, जितना चाहें उतने आप आटा भी दान कर सकते हैं, लेकिन चावल भी दान कर सकते हैं। और लोटा दान करना ज़रूरी नहीं है, पैकेट में भी कर सकते हैं। साथ में एक श्रीफल ज़रूर दान किया जाता है अपने व्रत को पूर्ण करने के लिए, कलावा बांध करके ग्यारह रुपये रख करके ऐसे श्रीफल आप ज़रूर दान करें। और साथ में देखिए आप फल भी दान कर सकते हैं। अगर आप बहुत कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं ना, तो आप चाहें तो देखिए आप एक हरे फल दान कर सकते हैं, या फिर आप केले दान कर सकते हैं। तो इस तरीके से सामग्री को आप रख लीजिए और उसके बाद में उसके ऊपर एक बेलपत्र रख दें। इस तरीके से आप चाहें तो चांदी का बेलपत्र भी ला सकते हैं, सामर्थ्य नहीं है तो बेलपत्र आप रखें, क्योंकि देखिए भगवान भोलेनाथ के पूजन में बेलपत्र का बहुत महत्व होता है। पूरे सावन के महीने हमने बेलपत्र अर्पित करे हैं। तो ये जो सामग्री है, इस सामग्री को आप चाहें तो जितना चाहे बढ़ा लीजिए। मैंने मेन मेन मुख्य मुख्य सामग्री बताई है। तो जो अंतिम दिन होगा, पूरे एक महीने व्रत करने के बाद में जो अंतिम दिन पूर्णिमा का दिन होगा, उस दिन हम इस सामग्री को इस तरीके से देखिए हाथ में जल लेकर के और ऐसे मिनस करके इसे दान कर दिया जाता है। एक तरीके का ये संकल्प होता है, जल छोड़ दिया जाता है सामग्री के ऊपर और इसे हम दान कर देंगे। और इसे आप चाहें तो देखिए घर पर अगर आपके भोजन करने आ रहे हैं ब्राह्मण ब्राह्मणी तो उन्हें घर पर आप दान दे दें, नहीं तो मंदिर आदि में भी दान दे सकते हैं या फिर किसी ज़रूरतमंद को भी आप इस दान को कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूरे सावन के महीने का उद्यापन हो जाएगा। अब जानते हैं कि अगर आपने सावन के सोमवार का व्रत किया है तो आखिरी सोमवार को हमें उद्यापन करना है। तो इस तरीके से हमें सुहाग की सामग्री लेनी है अपनी सामर्थ्य के अनुसार। आप देखिए वस्त्र के रूप में आप एक चुनरी भी दे सकते हैं और इस तरीके से चूड़ी, जो मेन मेन चीज़ें होती हैं वो भी आप दे सकते हैं, जैसे चूड़ी, बिंदी, मेहंदी। और चाहें तो आप पूरे सोलह श्रृंगार की सामग्री भी भेंट कर सकते हैं, माँ को माँ का श्रृंगार आप कर सकते हैं। और वस्त्र के रूप में आप एक रुमाल भी यहाँ पर दे सकते हैं। तो या तो एक चुनरी दे दें आप या फिर एक रुमाल दे दें इस तरीके से। और इसी के साथ में भगवान भोलेनाथ को भी देखिए वस्त्र के रूप में आप चाहें तो एक रुमाल दे सकते हैं, गमछा दे सकते हैं या फिर आप जनेऊ भी दे सकते हैं इस तरीके से। और कुछ ना कुछ दक्षिणा, हमें अलग अलग दक्षिणा रखनी है भगवान भोलेनाथ के लिए और माता के लिए। इस तरीके से ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितने चाहें उतने आप दक्षिणा यहाँ पे रख सकते हैं। और एक बेलपत्र हमें ज़रूर रखना है, साथ में हमें दान करना है अन्न। इस तरीके से चावल आप दान करें तो इसमें हमें लोटा दान करने की आवश्यकता नहीं है, आप पैकेट में भी आप चावल डाल करके थोड़े जितने भी चाहें उतने आप दान दे सकते हैं। तो बहुत थोड़ी सी सामग्री आप आखिरी सोमवार को मिनस करके, इसे भी हम मिनस करके देते हैं। तो जैसे आप सोमवार की पूजा करने जाएंगे मंदिर में आखिरी सोमवार की, तो वहाँ पे आप इसे माता को, भगवान शिव को चढ़ा करके आ सकते हैं। वहाँ के जो पुजारी हैं वो इस सामग्री को ले लेते हैं, या फिर आप किसी ज़रूरतमंद को भी इसे मिनस करके दे सकते हैं। देखिए अगर आपकी सामर्थ्य है तो आप फल भी दान कर सकते हैं, एक दर्जन केले बांट सकते हैं, जो भी ऋतु फल आ रहे हैं उनको आप दान कर सकते हैं। तो अब जानते हैं कि कुंवारी कन्याएं या फिर जो बच्चे हैं, लड़के हैं, उन्होंने व्रत किया है या पुरुष हैं उन्होंने व्रत किया है तो वो कैसे उद्यापन करेंगे। तो देखिए पुरुषों ने, पुरुष तो महिलाओं के साथ ही उद्यापन कर देंगे, जो हस्बैंड वाइफ हैं जोड़े से किया है या पूरे परिवार ने अगर उद्यापन किया है तो इसी सामग्री को हाथ लगा करके वो दान कर देंगे सारी सामग्री को, और उन्हें अलग-अलग उद्यापन करने की आवश्यकता नहीं है, सभी इस सामग्री को हाथ लगा करके दान कर लेंगे। अगर देखिए इस तरीके से कुंवारी कन्या ने सिर्फ अकेले व्रत किया है तो वो बस यहाँ पर कुछ भी देखिए एक दर्जन केले या फिर कोई भी सवा किलो मिठाई या सवा किलो कोई भी फल, कुछ दक्षिणा रख करके वो मंदिर में दक्षिणा आदि चढ़ाए और बाकी फल को या मिठाई को वो बांट करके भी अपना उद्यापन कर सकते हैं, बहुत ही छोटे लेवल पे, क्योंकि देखिए कुंवारी कन्याओं के ऊपर कोई ऐसा बर्डन नहीं होता कि वो प्रॉपर वे में इस तरीके से दान करें।
और माँ बेटी ने साथ साथ व्रत किया है तो दोनों हाथ लगा करके सामग्री को दान कर सकती हैं, उद्यापन कर सकती हैं दोनों एक साथ ही। विवाह हो जाता है जब कन्या का, उसके बाद में वो प्रॉपर वे में इस तरीके से पूरे विधि विधान से उद्यापन कर सकती हैं, चाहे वो सावन के सोमवार हो या फिर पूरे सावन के व्रत किए हों। तो ऐसे आप उद्यापन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।